कि बुजर्गों और दोस्तों तक्रिवन बारत साल का पार्लेमिंट का तजरुबा है बटन दबा करके येस और नोज में भोट करने का किसी बिल पर भोटिंग में हम लोग पार्लेमिंट में बटन दबाते हैं हारा और लाल में और यहां मौजूद हैं कई सेनियर जर्नलिस्ट और एकात लोग जो उस दिरगास से हम लोगों को कभर करते हैं वो लोग उनको भी हम देख रहे हैं तो वहां भी यह सिस्टम है कि हम लोग जब बटन दबाते हैं तो कई बार या तो जिसको भोट कर रहे हैं वो बत्ती जल नहीं रही है लाल यहरा या जो स्क्रीन पर जो फीगर राता है वो बिलकुल उल्टा पल्टा होता है तो यह अनिल्च मरिया जी है यह लोग प्रेश दिरगास से हसने लगते हैं हम लोग भी मजा लेते हैं एंपी लोग हसते हैं अब और कई बार पुरो परधान मंतरी हम नाम नहीं लेंगे पुरो परधान मंतरी तक का भोट वो गलत हो जाता है तो फिर से परची वहां सिस्टम है कि परची भी ले करके परलेमेंट के जो करमशारी हैं वो घुमते रहते हैं कि आप उसको यह किजिए और फिर सब्जेक्ट तू करेक्शन वो एनाउंस किया जाता है रिजल्ट तो अभी बात हुई पेपर ट्रेल मशीन में लगाने बेवी पैट जिसको कहते हैं सायथ तो वो तो पूरी जगा लगा भी नहीं और वो पूरा गिंती भी नहीं होने वाला है मीडिया के एक सेक्शन में ये सवाल उठाया गया इस पर उन लोगोंने मीडिया आप जानते हैं कि इस तरह के सवालों पर वो लोग भी कोशिश करते हैं कि सहमती बन जाए या दिखाते हैं कि इस पर आम सहमती हो रही है तो वो उन लोगों ने कोशिश की कि अगर पेपर ट्रेल लग जाए पूरा तो शायद इस मसले का हल हो जाए टेंपरिंग वाले मसले का अभी ये कैदे से ये सवाल अभी वहां भी नहीं उठा है कि वो जितना परशंट कह रहे हैं इतराज होने पर दस परशंट 20 उसको मिला करके देखा जाए ये सवाल वहां अभी उस ये में भी पूरी तरह से नहीं उठा है मैं तो कोई इसका एक्सपर्ट नहीं हूँ बिलकुल नहीं हूँ और आप लोगों ने जो जानकारी दी है तो उसमें मैं सोच यही रहा था कि भाई क्या पिंपॉइंट कैसे किया जाए जनता को आपके इसे एक तरह से कहिए इसे एक्सपर्ट के ओपिनियन का फैदा उठा करके हम लोग जनता में किस तरह से दे जाएं तो हमको लगता है कि दो तीन चीज हमने एक तो जनता में यह डाउट है अब इसको बने लोग देख रहे हैं और चीजें जो घटनाएं घट रही हैं और अपने मेहुल भाई जैसे लोग पैदा हो रहे हैं जगा जगा अपने मेहुल भाई तो वो लोग भी संका को मजबूत कर रहे हैं 84,000 जो SBI का जो बैंक एकाउंट्स है उसका डेटेल्स लिख हो गया फिर से वो बनाया गया उनका कार्ड इसू किया गया यह सारी चीजें है रोज रोज यह निकल रही है तो लोगों में संका है लेकिन अब एक सवाल जरूर है कि जो स्यासी पार्टियां है वो इस पर अभी ऐसा लगता है कि कुछ उधेड़ बुन में है और इसकी वज़ाई यह है कि लोग कभी कभी साइद इस गलब फामी में रहते हैं कि भाई पंजाब कैसे जित गए बीजेपी को है पंजाब कैसे गई पीछे में हम लोग भी उस समय थे अपन पुरानी पार्टी में तो मोदी जी को हरा करके हम लोग भी जीत गए तो हम लोग अभी जादे जो रिस पर दे रहे हैं साइद अभी भी कि भाई जिसको 2014 में पॉपलर्टी पीक पर थी तो उसको भोट मिला 31 परसेंट इट मिंस कि 69 परसेंट उसके खलाफ है और हम लोग मि 69 में से जादे तर लोगों को एक जूट कर लिए तो उहार गए जितना भी हेलिकाप्टर घुमाए जितना भी ये करें ये हो गया लेकिन एक चीज है मैं उसके बियॉंड जो खत्रा है आपने मैं ठिक बताया कि जिस तरह से डेस्परेट हो करके चीजें हो रही है और जिस तरह का महौल बनाया जा रहा है पूरे देश में और खावखा मिलिटरी को शेना को उसमें इंवाल्व किया जा रहा है जिसमें आम तोर पर इस देश की परंपरार रही है कि उसको इंवाल्व नहीं किया जाता है ठीक है सबके मन में सम्मान है और सब चीजें हैं लेकिन जि वो सब चीजें कुछ खत्रे का संकेत दे रही हैं और हम समझते हैं कि ये जिस पलिटकल साइंस में जो आप आप लोग कहते हैं फासिज्म तो नाम की उस बिमारी के तमाम सिंटम्स वो उसके लक्षन दिखाई पड़ रहे हैं साफ साफ जो भी जो भी तोड़ा कंसस लोग हैं वो दिखाई पर रहे हैं तो क्या होगा इसके beyond हम देखते हैं कि क्या हुए मान लिजिए उन्नेश का चुनाओ ये छोड़ दीजिए राजस्थान का चुनाओ या करनाटक का चुनाओ या एकादे स्टेट का चुनाओ उसके बाद उन्नेश के चुनाओ में अगर मान लिज गुजरात में के वकील साहब ने बताया हम लोग भी घुम रहे थे गुजरात के चुनाओं में चार सिट मिला था एलाइंस में हम लोग दो जीटे उसमें सरजी का जो हम लोग के साथ मिलके बनाये हैं लेकिन जो जो चीज हम लोग देखें जो वहां का फिजा देखें सूरत हो या और जगा हो गाओं में सहर में तो रिजल्ट तो बिलकुल अजीब लगा तो क्या होगा मान लिजे वो एक स्टेट की बार्त है पूरे देश में दो हजार उन्नाईस में तो ये खत्रा है कि अगर उसके प्रोटेस्ट में लोग उतरें तो चुकी भाई सर्टिफिकेट ले करके जीत का हम आये हैं हम सरकार बनाएंगे आप कौन होते हैं सणक पर उतरने वाले तो वो एमर्जेंसी को हम लोगों में से बहुत लोगों ने देखा है लेकिन ये अभी ही आगोसित इमर्जेंसी जैसे हालात हैं तो उस समय क्या हालात हो सकते हैं सेना को क्या उतरा जा सकता है इसके खत्रे हैं दिमाग में ये सवाल पैदा होता है तो अब सवाल ये है कि कैसे इसको किया जाए शीपई आई एमल की वो एड़ोकेट हैं विता जी वो भी बहुत अच्छी बात कह रही थी कि भाई सरल तरीका होना चाहिए डेमोक्रेशी में अब देखिए ये हम लों का जो मुल्क है ये ऐसा है कि कोई राकेट के स्पीट से चल रहा है कोई आज भी बैल गारी के स्पीट से चल रहा है बहुत जादे मिला तो साइकिल से उससे भी जादे मोटर साइकिल से तो कितना फरक है और ऐसी अबादी जादे अबादी है जो गरीब है जो निरक्षर है तो ऐसे लोगों को ये विकल्प होना चाहिए कि या तो हम ठीक है भाई आपको मुबारक हो आप इवियम से भोट करना चाहते हैं तो किजिए लेकिन जो आदमी इवियम से नहीं भोट करके और अपना बैलेट डाल करके करना चाहता है उसको अपना बैलेट डालने की भी कम से कम ये ही हो जाए अगर नहीं खतम करना चाहते हैं तो ये भी की जरूरत है और दिवार पर जो इबारत लिखी देखी जा रही है जगजा उसके खतरनाक संकेत हैं अगर नहीं चेता गया तो हम समझते हैं कि डेमोक्रेशी ये नहीं बचेगी ये संविधान भी नहीं बचेगा मोटा बोटी हम यही समझते हैं बाकी आप लोगों ने जो बताया है उसे बहुत सा ग्यान बर्धन हुआ है पॉइंट्स मिला है उन सब चीजों को ले करके हम लोग हमारे जैसे लोग कम जानने वाले लोग जो इस नई तकनीक से वाकिफ नहीं है वो जाएंगे तो यही हमको कहना है बहुत बहुत सुप्लिया